हेलो दोस्तों नमस्कार। उत्तर प्रदेश पुलिस की तरफ से आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा पदों पर यानी कि काफ़ी बढ़िया पदों पर भर्ती निकल के आ चुकी है। कौन कौन से कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे, कौन से नहीं, सारी जानकारी इस वीडियो में आप सभी को दी जाएगी। यहाँ पे आप नोटिफिकेशन में भी चेक कर पा रहे होंगे जो कि छब्बीस हज़ार दो सौ दस पदों पर भर्तियाँ पुलिस कांस्टेबल के पदों पर निकाली गई हैं। फायरमैन के पदों पर एक सौ बहत्तर पदों पर भर्तियाँ निकाली गई हैं। यहाँ पे आप नोटिफिकेशन में भी चेक कर पा रहे होंगे दोस्तों। कौन कौन से कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे, इस भर्ती में एज लिमिट आपकी कितनी मांगी गई है, कैसे आप आवेदन कर पाएंगे, ऑनलाइन या ऑफलाइन, सारी कुछ जानकारी इस वीडियो में आप सभी को दी जाएगी। बस दोस्तों वीडियो को पूरा कंप्लीट देखते रहिएगा, तभी सभी क्वेश्चन के डाउट आपके क्लियर हो पाएंगे। बिना टाइम गवाए चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेट यानी कि ज़रूरी तारीख के बारे में आपको बताएंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि स्टार्टिंग डेट अभी तक इस भर्ती की स्टार्टिंग डेट निर्धारित नहीं की गई है। स्टार्टिंग डेट और लास्ट डेट यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि निर्धारित अभी नहीं की गई है। जो कि हाँ इतना ज़रूर निर्धारित किया गया है कि ये फॉर्म मार्च यानी कि मार्च 2023 में स्टार्ट हो जाएगी। इस भर्ती की application form starting date March में फिक्स कर दी गई है। दोस्तों आप सभी को आइए एप्लीकेशन फॉर्म फीस के बारे में बता दें तो यहाँ पे आप चेक कर पा रहे होंगे जो कि जनरल ओबीसी कैंडिडेट के लिए चार सौ रुपये लगने वाले हैं। S C S T candidate के लिए भी चार सौ रुपये लगेंगे। दोस्तों फीमेल कैंडिडेट के बारे में बात करेंगे तो इनकी भी बिल्कुल चार सौ रुपये लगेंगे, यानी कि सभी कैंडिडेट के सभी कैंडिडेट के चार सौ रुपये लगने वाले हैं। S C S T male female सारे कैंडिडेट के लिए चार सौ रुपये लगने वाले हैं। दोस्तों इस भर्ती में पेमेंट आपको कैसे जमा करना हो तो आपको बताएंगे जो कि credit card, debit card, net banking के माध्यम से आप पेमेंट को जमा कर पाएंगे। दोस्तों इस भर्ती की जॉब लोकेशन एग्जाम सेंटर के बारे में आपको बताएंगे तो आप नोटिफिकेशन में भी चेक कर पा रहे होंगे जो कि यहाँ की जॉब लोकेशन है उत्तर प्रदेश, यानी कि इस भर्ती की जॉब है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के किसी भी कोने में आपकी जॉब कहीं भी लग सकती है। इस भर्ती की एज लिमिट के बारे में बात करेंगे तो आप नोटिफिकेशन में भी चेक कर पा रहे होंगे जो कि एज लिमिट यहाँ पे एक जुलाई 2021 से एज में काउंटिंग की जाएगी। जनरल वो भी मेल कैंडिडेट के लिए अठारह से तेईस वर्ष की उम्र होनी चाहिए। जनरल के फीमेल कैंडिडेट के लिए अठारह से छब्बीस वर्ष की एज होनी चाहिए। और ओबीसी एससी एसटी कैंडिडेट के मेल के बारे में बात करेंगे तो आप नोटिफिकेशन में भी चेक कर पाएंगे जो कि अठारह वर्ष से अट्ठाईस वर्ष के बीच के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। ओबीसी के और एससी एसटी के फीमेल कैंडिडेट के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे नोटिफिकेशन में भी आप चेक कर पाएंगे जो कि अठारह वर्ष से इक्कीस वर्ष के बीच के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। एज में काउंटिंग आपको गवर्नमेंट की तरफ से दी जाएगी, यानी कि पोस्टों के हिसाब से आपको एज में काउंटिंग दी जाएगी, जो कि S C S T candidate को पाँच वर्ष का छूट और ओबीसी कैंडिडेट को बिल्कुल तीन वर्ष का छूट भी दिया जाएगा। दोस्तों टोटल नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पे चेक कर पाएंगे आप जो कि छब्बीस हज़ार तीन सौ बयासी पदों पर भर्तियाँ निकाली गई है। आप नोटिफिकेशन में भी चेक कर पाएंगे। दोस्तों ये इसको कहाँ से डाउनलोड करना होगा, कैसे डाउनलोड कर पाएंगे आप, ये सब सारी जानकारी इस वीडियो में आप सभी को दी जाएगी। बस दोस्तों वीडियो को पूरा कंप्लीट देखते रहिएगा, तभी सभी क्वेश्चन के डाउट आपके क्लियर हो पाएंगे। दोस्तों इस भर्ती को आवेदन करने के लिए कितनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है तो आप सभी को बताएंगे, जो कि सिंपल और सिंपल बारहवीं के पास भी कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। दोस्तों सिंपल और सिंपल बारहवीं के पास भी कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। इस भर्ती की पोस्ट नाम आपको बताएंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि कांस्टेबल फायरमैन के पदों पर भर्ती निकाली गई है। दोस्तों यहाँ पे आइए बात कर लीजिए कुछ पोस्टों की डिटेल्स के बारे में। तो कांस्टेबल फायरमैन यानी कि यहाँ पे कांस्टेबल के पदों पर आप देख पा रहे होंगे जो कि छब्बीस हज़ार दो सौ दस पदों पर भर्ती निकाली गई है। यहाँ पे फायरमैन के पदों पर आप नोटिफिकेशन में भी चेक कर पा रहे होंगे जो कि एक सौ बहत्तर पदों पर भर्तियाँ निकाली गई हैं। इस भर्ती में आपको सैलरी कैसे दी जाएगी तो आपको बता दें कि अभी तक सैलरी तो निर्धारित नहीं की गई है, लेकिन पोस्टों के हिसाब से आपकी सैलरी निर्धारित कर दी जाएगी। इस भर्ती में एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में आपको बताएंगे तो आप नोटिफिकेशन में भी चेक कर पा रहे होंगे जो कि किसी भी लेवल से यानी कि किसी भी लेवल से आप बारहवीं की परीक्षा पास किए हों तभी इस फॉर्म को आप आवेदन कर पाएंगे। सिंपल और सिंपल बारहवीं के प-, पास कैंडिडेट ही आवेदन कर पाएंगे। और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि इस भर्ती की फिजिकल डिटेल्स के बारे में आप बताएंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि सबसे पहले हाइट के बारे में बात करेंगे तो आप देख पा रहे होंगे मेल कैंडिडेट के लिए हाइट एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर की होनी चाहिए, जो कि general OBC SC ST male candidate के लिए होनी चाहिए। यहाँ पे मेल कैंडिडेट की एसटी के बारे में बात करेंगे तो एक सौ साठ सेंटीमीटर की हाइट होनी चाहिए। फीमेल कैंडिडेट के बारे में बात करेंगे तो आप चेक कर पा रहे होंगे जो कि एक सौ बावन सेंटीमीटर की हाइट होनी चाहिए, वो भी जनरल ओबीसी एससी कैंडिडेट के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर की हाइट होनी चाहिए फीमेल की। और एसटी कैंडिडेट के लिए एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर भी हाइट हो तब भी चल जाएगा। और चेस्ट के बारे में बात करेंगे तो आप नोटिफिकेशन में भी चेक कर पा रहे होंगे जो कि मेल कैंडिडेट के लिए चेस्ट उन्यासी सेंटीमीटर से लेकर चौरासी सेंटीमीटर तक होना चाहिए, यानी कि फुलाने पर चौरासी सेंटीमीटर का सीना आपका होना चाहिए। दोस्तों यहाँ पे आप चेक कर पा रहे होंगे जो कि जनरल ओबीसी एससी कैंडिडेट के लिए ये सीना निर्धारित किया गया है। यहाँ पे मेल कैंडिडेट के सतहत्तर, अ, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि सतहत्तर से बयासी के बीच में सीना होना चाहिए, वो भी किसका, एसटी का। फिजिकल टेस्ट यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि सबसे पहले रनिंग के बारे में आपको बताएंगे तो आप चेक कर पा रहे होंगे जो कि रनिंग सभी की कैंडिडेट की होने वाली है। यहाँ पे मेल कैंडिडेट की रनिंग यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि चार दशमलव आठ यानी कि अड़तालीस सौ मीटर आपको पच्चीस मिनट में पूरा करना होगा। फीमेल कैंडिडेट की यहाँ पे चौबीस सौ मीटर आप देख पा रहे होंगे यानी कि दो किलोमीटर प्लस चार सौ मीटर आपको यहाँ पे रनिंग करनी होगी, वो भी चौदह मिनट में पूरी करनी होगी। दोस्तों इस भर्ती में फिजिकल रनिंग के बारे में आपको बता ही दिए, यहाँ पे आप चेक भी कर पाएंगे जो कि मेल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे अड़तालीस सौ मीटर और फीमेल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे आप चेक कर पा रहे होंगे जो कि चौबीस सौ मीटर सोलह मिनट में पूरा करना होगा। दोस्तों और आप सभी को बता दें कि इस भर्ती में जहाँ कहीं भी कुछ भी ना समझ में आए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, हम आप सभी को रिप्लाई करके जरूर बताएंगे। दोस्तों और आप सभी को बता दें कि इस भर्ती में जहाँ कहीं कुछ भी ना समझ में आओ तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी है, वहीं से जाकर आप पूरी जानकारी भी ले पाएंगे। इस भर्ती को कैसे आवेदन करना होगा तो आप नोटिफिकेशन में भी चेक कर पा रहे होंगे जो कि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे मेरिट लिस्ट यानी कि मेरिट के आधार पर आपकी, अ, वो लग सकती है, यानी कि जॉब लग सकती है। सिंपल और सिंपल बारहवीं की आपके पास मार्कशीट हो तभी इस फॉर्म को आप आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट भी आप सभी के पास होना चाहिए दोस्तों। डोमिसाइल सर्टिफिकेट और कास्ट सर्टिफिकेट आप सभी के पास होना चाहिए। फोटो यानी कि photo light colour background photo यानी कि फोटो के बैकग्राउंड पर कोई भी कलर होना चाहिए। आपका सिग्नेचर भी यहाँ पे लगने वाला है, तभी इस फॉर्म को आप आवेदन कर पाएंगे। एग्जामिनेशन, आपका एग्जाम कैसे होगा तो आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में ही आपका एग्जाम होगा दोस्तों। और इस भर्ती के लिए हम आप सभी को बता दें कि जहां कहीं कुछ भी ना समझ में आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, हम आप सभी को रिप्लाई करके जरूर बताएंगे। ये भर्ती 400 मार्क यानी कि 400 अंकों की होने वाली है, जो कि 200 यानी कि 2 घंटे आपको टाइम मिलेगा। इस भर्ती में 400 प्रश्न आपके होंगे, 2 घंटे का टाइम मिलेगा दोस्तों। इस भर्ती में सिलेक्शन प्रोसेस कैसे आपका होने वाला है तो आपको बता दें कि यहाँ पे रिटन एग्जाम आपकी बिल्कुल लिखित परीक्षा होगी। पीटी और पीएसटी में आपको पास किया होना चाहिए दोस्तों। इस भर्ती में जहाँ कहीं कुछ भी ना समझ में आया तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, हम आप सभी को रिप्लाई करके जरूर बताएंगे। आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन कहाँ से डाउनलोड करना होगा तो ये भी आप सभी को बताएंगे दोस्तों, जो कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन हम आप सभी को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रहे हैं, वहीं से जाकर आप डाउनलोड भी कर पाएंगे, जो कि इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन ऑफिशियल वेबसाइट पर निर्धारित कर दिया गया है, यानी कि जारी कर दिया गया है। आप वहीं से भी जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, या तो आपका मन करे तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहीं से जाकर आप डाउनलोड करके देख सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। और दोस्तों आप सभी से एक ज़रूरी बात और बता दें कि आप अपने राज्य और ज़िले का नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, ताकि आपके राज्य और ज़िले से कोई भी नया नोटिफिकेशन, कोई नई भर्ती निकल के आए तो हम आप सभी को वीडियो के माध्यम से सबसे पहले बता सकें।